सब्सक्राइब कीजिए Health Tips in Hindi चेनल को और बेल आइकोन को दबाएए हमारे नए विडियो को सबसे पहले देखने के लिए बोजन को स्वाधिष्ट और पॉष्टिक बनाने के लिए कच्चे प्याज का इस्तिमाल जरूर किया जाता है कच्चे प्याज का उप्योग खाना बनाने में करने से खाने का टेस्ट बदल जाता है और इसके अलावा कच्चे प्याज का सेवन करने से अनेक शारीरिक फाइदे भी होते हैं कच्चे प्याज का सेवन करने से बवासीर कब्ज कान का दर्थ जैसी गंभीर बीमारियों से छुटकारा मिलता है कच्चा प्यास शरीर के लिए प्राकृतिक एंटिबाउटिक की तरह कार्य करता है लेकिन कुछ कमभीर बीमारिया एस भी होती हैं जिन में व्यक्ति को कच्चे प्यास का सेवन बिलकुल नहीं करना चाहिए आईए जानते हैं इन चार लोगों को भूल कर भी नहीं करना चाहिए कच्चे प्यास का सेवन एक कम ब्लड प्रेशर जिन लोगों को कम ब्लड प्रेशर की समस्या रहती है उन्हें कच्चे प्यास के सेवन से बचना चाहिए कच्चा प्यास खाने से शरीर की निसे फुल जाती है और ब्लड प्रेशर और ज्यादा कम हो जाता है 2. खून की कमी जो लोग अनीमिया रोग से पीरित रहते हैं उन्हें कच्चे प्यास का सेवन भूल कर भी नहीं करना चाहिए क्यूंकि कच्चा प्यास खाने से शरीर का फैट और ब्लड कम हो जाता है और शरीर में खून की कमी होकर अनीमिया रोग हो जाता है 3. लीवर से जोड़ी बीमारियां जिन लोगों को लीवर समबंदी समस्याएं होती हैं उन्हें भी कच्चे प्यास का सेवन बिल्कुल नहीं करना चाहिए कच्चे प्यास का सेवन करने से लीवर समबंदी बीमारियां और ज्यादा गंभीर हो सकती है 4. ब्लीडिन की समस्या जिन लोगों को शरीर में ब्लीडिंग की समस्या रहती है उन्हें कच्चे प्याज का सेवन नहीं करना चाहिए. कच्चे प्याज का सेवन करने से ब्लीडिंग की समस्या और ज्यादा बढ़ सकती है. दोस्तों हमें उम्मीद है कि आपको यह विडियो जरूर पसंद आया होगा इससे संबंदित कोई भी सवाल हो तो हमें कमेंट शरूर करें और रहे सेही विडियो को देखने के लिए हमें लाइक, शेर वर सब्सक्राइब करना न भूले, धन्यवाद